तो दोस्तों यह 10-15 साल पूरान आटो है तो वाइरिंग देखते हैं इसकी अच्छे से वाइरिंग होती है यह फिर और कुछ प्रॉब्लम है तो दोस्तों वीडियो पर लास्टक बने रहना है तो हाई फेंट्स यूटूब पर आपको सागते में वाली बागुल और मेरे चनल का नामें आटो रिक्षा ग्यान तो दोस्तों यहां आपके लिए में आज टूश्ट्रो गाड़ी है उसकी जो वाइरिंग है पूरी जो रिपेर करनी के लिए आटो रिक्षा ही है तो देखत यह वीडियो लाज़ तक बने रहेना और चैनल पर आयो तो लाइक करना कमेंड करना और रेड बटन को दबाना जिसे सब्क्राइब करना और बैल अलकन दबाना जिसे आने अलि हर वीडियो की आपडेट्स आपको मिलती रहेगी तो दोस्तों चलते फटा-पाट और वीडि जलनी के चांसे होती है तो उसके पहले वायर निकल उसके बाद आपको जितने भी शॉकेट आपको देख लेना एक बार अब नए होए पूराने शॉकेट आपको ध्यान देना दोस्तों क्योंकि कभी कबार के आप गाड़ी का जो वायरिंग करते समय बहुत बार ऐसा होता है लग लग शॉकेट चार मुखे होते तीन मुखे जायों पिर आपको पता है इस कि आप जब से काम करते तो लेफ्ट वाला राइट वाला इंडिकेटर उसकी शॉकेट हो स्टेप बाइस्टेप ज्रू करकर के लिए नहीं चार्वायरिय में आप उसको चला सकते दियान रख सकते इस तरह जल जाते तो दोस्तों यहां कोई option ने होता तो यहां देख सकते आप जैसे आपकी आटो जैसे पुरानी होते जाती वैसे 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 वायर का जो एक टाइम आता है वो खराब हो जानी मैंने उसका मैने फेक्टर डिट के ऊपर चल जाती और वायरिंग जलने के चांसिस बढ़ जाते तो दोस्तों फिलल आभी देख सकते यह वायरिंग जो वायर लूम आटो रिक्षा बनने के लायक ने फिलल इसलिए अभी नया वायर लू लेकर आए तो दोस्तों यह 1200 तक वायर लूम आता है आपको ध्यान देना है टूष ट्रोक गाड़ी का वायर लूम ज्यादा महेंगा नहीं है ऐप तो यहां कम्पणी का वायर लूम लेंगे थोड़ा महेंगा जाता है पर आप जहाँ स्पेयर पार्ट की दुकान होती है आ गाड़ी के वायर के जो थे कलर कोड श्टेंडर ही होता है औसे को जादा प्रोब्लम माता ने आपको खाली शौकेट तक उसको कात लेना है आपको देख सकते यह रही शौकेट कहा से कहा तक आयो है तो इसको इस जगह से काट लेना है और नहीं है जो वायरिंग आने वाली तो फिर से उसको जो पी उसी टेप से अच्छे से उसको जॉइंड मार देना जिससे पता ना चले क्या वाइरिंग होई यह नहीं तो दोस्तो यह काम धीरे-धीरे करना है अभी शाम होने से पहले यह गाड़ी का काम जल्दी से करके देना है क्योंकि आटो ड्राइवर आपको पता ही आटो तो चालो हो जाएंगी पर लाइट इंडिकेटर होन यह चीजे अनने होंगी और अभी पूरानी गाड़ी में फ्यूज बॉक्स तो नहीं था दोस्तो यह स्विच बॉक्स भी नहीं था जो गाड़ी स्टार्ट करने के लिए पर दोस्तो इसको भी आड़ी इस प्रावे ला लगाना है है इसका शौकट कंपणी ही रहता है तो उसको ज्यादा प्रॉबल्म नहीं आता है तो दोस्तो यहां की आटो पहले से इसी नहीं हो जाती पर ध्यान देना है वाइरिंग करते हैं में शौकेट को एक जैसा शौकेट ही फिट करना है गलत जगा अलग शौकेट ना फिट कर जिसे और प्रोब्लम हो सकती है तो दोस्तों यहां मेरा खहिने का मतलब यही है कि आपके पास वाइर में के पास सिधा जाने और काम करना आप फुद ट्राइ करन साइट का बहुत ही जरूरत होती है तो यह देख सकते दोस्तों वाइरिंग करते समय इस तरह अपर डिपर और रेड कलर के और आर्थिंग वायर तो आपको पता ही है यह स्विच है गाड़ी का ओन आफ करने के लिए अलग से लागा रहे तो इसको भी कोई प्रॉब्लम नह चांसिस रखने का निए ध्यान दगने काम करते समय अब फिलाल इर्फान भाई यह वो काम अपना अपना खुद आराम से कर रहे और अभी अंधेरा हो चुका है दोस्तों क्योंकि दिन बर से गाड़ी का काम करते करते गाड़ी में बहुत जगा यह वायर शॉट हो चुकी पूरा बनने जैसे ही नहीं उसमें कुछ बचाई नहीं तो दोस्तों फिलाल आटो ड्रायर भाई को बोला कि आप नया वाला ही डाल दीजिए आपको और भी आटो अपका ज्यादे लंबे समय तक अच्छे से एंडिगेटर लाइट बाकी चीज़ें अच्छे से वर्क करें तो फिलाल अभी देख सकते हैं काम पूरा रफ्तर से काम चालू है दोस्तों अभी धीरे-धीरे करते हैं कि स्टेप बैस्टेप एक वायर को अच्छे से चिपका देना है जिसे प्यू सी टेप फिर से आपके आटो का जो वायरिंगे पूरी तर अच्छे से वर्क करें दोस इसे होने के बाद आपके गाड़ी स्टार्टल में कोई दिक्कत ना हो और पीछे के वायरिंग में देख सकते हैं जो शॉकेट है वही के लागा दिये जहाँ पूरान निकल के नया वाला शॉकेट और इंडिकेटर पीछे के टेल लेम बाकी पूराने गाड़ी में इते सार तो दोस्तों यह से छुप जाता है और पता नहीं चलता है चोटे बच्चे को ऐसे वायर टूट फूट जाती है यह फिर वही कारण होता है तो फिलाला भी यह काम हो चुका है और आगे आगे की जो टेल लेम इंडिकेटर हेडलेट की वायर जो टेस्टिंग करनी है चाल हो चुकि और देख सकते गाड़ी की पूरे पार्किंग लाइट हेडलेट पूरी तरह चालू हो चुकि मतलब यह काम हो चुका है और आपको मेरा वीडियो कैसा जरो लाइक और शेर करना दोस्तों